आज मुझे समूत्र दर्शन पत्थ, सोमनाथ प्रदर्शन गैलरी और जिर्डोधार के बाद नए स्वरूप में जुना सोमनाथ मंदिर के लोकारपन का सोभाग्य मिला है साथ ही आज पार्वती माता मंदिर का सलान्याद भी हुआ है इतना पुनित सयोग और साथ में सावन का पवित्र महिना मैं मानता हूँ ये हम सब के लिए भगवान सोमनाथ जी के आशिरवाद की ही सिद्धी है मैं इस आउसर पर आप सभी को ट्रस के सभी सदस्चों को और देश विदेश में भगवान सोमनाथ जी के करोडों भक्तों को बधाई देता हूँ विशेश रुप से आज मैं लोह पुरूश सरदार वल्लब भाई पटेल जी के चरणों में भी नमन करता हूँ जिनोंने भारत के प्राचिन गवरों को उनरजिवीत करने की इच्छा शक्ती दिखाई है सरदार साहब सोमनाथ मंदिर को स्वतमत्र भारत की स्वतमत्र भावना से जुड़ा हुआ मानते थे यह हवारा सवभाग्य है कि आज आज़ादी के 75 साल में आज़ादी के अमृत महोत्सों में हम सरदार साहब के प्रयासों को आगे बढ़ा रहे हैं सोमनाथ मंदिर को नई भव्यता दे रहे हैं आज मैं लोक माता अहल्य भाई होलकर को भी प्रणाम करता हूँ जिनोंने विश्वनाथ से लेकर सोमनाथ तक कितने ही मंदिरों का जिर्णोधार कराया प्राचिंता और आधुरिक ताच का जो संगम उनके जीवन में था आज देश उसे अपना आदर्श मान करके आगे बढ़ रहा है प्राचिंता आदने ही में गुप शारी बढ़ ब्राचिंता आदर्श मान करके जीवनाथवार प्राचिंता आदर्श मान एलस प्राचिंता।